सूबे में चुनावी ऐलान के बाद नित्य प्रतिदिन नेता पार्टी बदल रहे हैं, जिससे चुनावी समीकरण भी बदल रहे हैं। इसी कड़ी में पश्चिम यूपी की राजधानी में एक बड़ा नाम Imran Masood का है, जो अब बसपा में शामिल हो रहे हैं। मसूद पहले कांग्रेस छोड़ सपा में शामिल हुए और 5 दिन भी नहीं हुए कि इमरान ने पाला बदलने की तैयारी कर ली। Imran Masood के राजनीतिक पाला बदलने का कारण ये बताया जा रहा है कि उन्हें उनके मन के मुताबिक टिकट नहीं मिला। वे बेहट से दामाद शायान मसूद और देहात सीट से मसूद अख्तर को चुनाव लड़वाना चाहते थे, लेकिन सपा ने बेहट से उमर अली और देहात से आशु मलिक का टिकट फाइनल कर दिया। हालांकि सपा की सूची अभी आई नहीं है। 2022 विधानसभा चुनाव से 6 माह पहले से चर्चा थी कि Imran Masood सपा ज्वाइन करेंगे और हुआ भी वही। कांग्रेस का हाथ छोड़कर वह साइकिल पर सवार हो गए, लेकिन इमरान 5 दिन भी साइकिल की सवारी नहीं कर पाए। अब वो हाथी की सवारी करने को तैयार बैठे हैं। इमरान कांग्रेस में पिछले 6 माह से निष्क्रिय थे। बीते 11 जनवरी को लखनऊ में एक बंद कमरे में देहात के सिटिंग विधायक मसूद अख्तर के साथ सपा ज्वाइन की। काजी रशीद मसूद के भतीजे Imran Masood मुस्लिम समाज में अच्छी पकड़ रखते हैं। हालांकि वह 4 बार चुनाव हार चुके हैं, 2 बार लोकसभा और 2 बार विधानसभा। 2017 विधानसभा चुनाव के लिए जब सपा कांग्रेस का गठबंधन हुआ तो उसमें भी Imran Masood की खूब चली। सत्ताधारी दल समाजवादी पार्टी को यहां पर जनाधार कम होने के कारण 7 में से 5 सीटें कांग्रेस को देनी पड़ी। इमरान ने साहरनपुर में कांग्रेस का सूखा खत्म कर दिया था। बेहट से कांग्रेस प्रत्याशी नरेश सैनी और देहात से मसूद अख्तर को रिकॉर्ड जीत दिलाई थी। ये हाल तब था जब Uttar Pradesh में कांग्रेस ने केवल 6 विधानसभा सीटों पर ही जीत दर्ज की थी। साहरनपुर के इलाके में एक सीट सपा को मिली थी, जबकि 4 पर भाजपा को कामयाबी हासिल हुई। ऐसा माना जा रहा है कि इमरान के सपा छोड़कर बसपा में जाने के बाद साहरनपुर के राजनीतिक समीकरण अलग होंगे।